नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। बचपन में जब भी जब भी हम ज्ञान विज्ञान के बारे में बात करते थे तो अक्सर हमारा जिक्र जो है आविष्कारों के बारे में होता था, मेडिसिन्स के बारे में होता था और ये पता चलता था कि विज्ञान जो है इंसानियत के भले के लिए है। लेकिन फिर हम धीरे-धीरे नए एज में शिफ्ट हुए और हमें पता चला कि ज्ञान और विज्ञान अब सिर्फ नौकरियों के लिए है। इन्हीं सारी थीम्स को कवर करते हुए आज पिछले हफ्ते जो है एक किताब आई है मार्केट में, जिसे आपको ज़रूर पढ़ लेना चाहिए। ये किताब है Knowledge As Commons और इसके जो लेखक हैं वो हैं प्रबीर पुरकायस्थ, प्रबीर सर हमारे चीफ एडिटर भी हैं। तो उनसे हम बात करेंगे इस किताब के बारे में। किताब जो है मोटा मोटी हमारी जो कंटेम्प्रेरी राजनीति है, साइंस है, टेक्नोलॉजी है, उसके रिलेशंस के बारे में बात करती है।
मैं आगे बढ़ने के पहले एक टिप्पणी करना चाहता हूँ आपके जो इंट्रोडक्शन है उस पर कि आपने कहा था नौकरियों के लिए है अभी।
हम्म।
पहले सोचता सोचते थे कि जनगण सबके भले के लिए, समाज के भले के लिए। मैं इस पर एक संशोधन करना चाहता हूँ, इस वक्त विज्ञान टेक्नोलॉजी जो है बाजार के लिए है। तो मुख्य चीज़ है ज्ञान, इस वक्त उसकी बाजारीकरण हो रहा है, तो समाज के भले, नौकरी ये तो साइड इफेक्ट है कहेंगे, पर मूल जो चीज़ है बाजारीकरण।
तो आ, मतलब <coughs> मेरा सवाल पहला जो था वो आपसे यही था कि आ, आपकी किताब जो है साइंस और टेक्नोलॉजी के रिश्ते के बारे में बात करती है ना। हमने अभी हाल फिलहाल में देखा कि भारत ने चंद्रयान थ्री लॉन्च किया और जो है उसके बारे में काफ़ी बातचीत थी। साइंटिस्ट को जो है बड़ी इज्जत की नज़र से और बाकी सारी चीज़ों के से देखा जाता है, लेकिन इस प्रोजेक्ट पे जो इंजीनियर्स ने जिन्होंने काम किया होगा उस उनके बारे में जिक्र नहीं। फिर आपकी किताब जो है इसके बारे में बात करती है और ये कहती है कि इसकी जो जड़ें हैं वो ऐतिहासिक हैं और इसमें कहीं ना कहीं जातिवाद भी इन्वॉल्व है। ये किस तरीके से, थोड़ा इसके बारे में अगर आप बताते, इस रिश्ते को क्या बताते हैं आप?
हाँ, पर पर मैं इस पे फिर थोड़ा परे हट के टिप्पणी करना चाहूँगा कि विज्ञान और टेक्नोलॉजी की अलग करना ये भी हमारे अभिधान में नहीं है, तो उसको जोड़ के किया जाए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की लगता है कि जड़वा भाई है या जड़वा बहन है, जो हकीकत नहीं है, जिसके बारे में मैंने काफ़ी विस्तार से यहाँ चर्चा किया है।
हम्म। हम्म।
तो हम इसरो की जब बात करते हैं, स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तब उसमें साइंस टेक्नोलॉजी दोनों जोड़ के देखते हैं। तो जो नाम आते हैं वो टेक्नोलॉजिस्ट है या वो साइंटिस्ट है, वो सब साइंस साइंटिस्ट के आ, क्या कहेंगे संज्ञा में वो जुड़ जाता है। पर हकीकत पे जो आधे लोग से ज़्यादा है वो टेक्नोलॉजिस्ट है और वो अपने आप को इंजीनियर ही कहते हैं, पर यहाँ पर जाके उनको भी हम साइंटिस्ट करके पुकारते हैं। तो एक तो ये अलग बात है। आपने कहा था कि इसमें ऐतिहासिक संबंध है तो ये बड़ा साफ इशू है कि विज्ञान जो है उसको फिलॉसफी का एक हिस्सा पुराने समाज में माना जाता था।
हम्म।
हम ज़्यादातर बात करेंगे वेस्ट को, क्योंकि वहाँ से हम विज्ञान का शुरुआत करते हैं, हालांकि वहाँ से विज्ञान का शुरुआत नहीं होता है, पर हमारे जो इतिहास विज्ञान के बारे में होता है यूरोप से ही यहाँ आने की बात होती है। पर हकीकत जो है कि विज्ञान प्रकृति को जानना बहुत पुरानी चीज़ है, क्योंकि सबसे ज़्यादा उसका संबंध है एग्रीकल्चर, खेती से, क्योंकि आपको कब ऋतु बदलेगी, कब प्रकृति में बदलाव आएगी, कब बारिश होगी, ये सबसे बड़ी बात है खेती के लिए।
हम्म
और अब जानते हैं सब समाज का, थोड़े दिन पहले की बात है तक के सब समाज का आधार जो है वो खेती था, तो इसीलिए खेती से जुड़ा हुआ है। इसके बाद दूसरी चीज़ है लड़ाई से, हथियार से। तो ये चीज़ें तो हमारे एक समझ है। तो इस पे दोनों चीज़ हमेशा रहा है, जुड़ के रहा है, पर अलग अलग चीज़ है कि आप प्रकृति को समझिए और प्रकृति को बदलिए। बद, बद, प्रकृति को बदलने के लिए खेती में हल आपका है, ठीक है ना, औजार है, टूल्स है।
हम्म टूल्स आर्टिफैक्ट्स।
तो बहुत सारे जो ऐसे टूल्स है, औजार है, वो उसका जो सृजन होता है, उसका जो सृष्टि होता है, उसका कौन करते हैं उनको हम भूल जाते हैं। पर जो लोग बताते हैं कि तारा कहाँ उस किस ऋतु से संबंध रखता है, कब क्या कॉन्स्टलेशन उभर के आएगा, तब ऋतु क्या होगा, तो ये जो बताता है ये सिर्फ इसीलिए है कि बारिश कब होगी। बारिश होने के पहले से ज़मीन को तैयार करना है, तो ऋतु को इसीलिए प्रिडिक्ट करना, समझना, वो जुड़ जाता है। आसमान को देखना, उसको क्या कहेगा, अध्ययन करना और उसके साथ साथ प्रिडिक्शन करना। तो प्रकृति को समझना और प्रकृति को बदलना, ये दोनों अलग अलग सृजनशीलता का अंग है। पर यहाँ धीरे धीरे जो जानते हैं वो समाज में उनका ज़्यादा ऊपर स्थान होता है। जो हाथ से काम करते बहुत सारे लोग जो होते हैं तो उनको लगता है ये तो कारीगर है, ये तो नीचे स्तर की है। ये सिर्फ हमारे समाज में नहीं, जहाँ पर कास्ट सिस्टम भी इसको जकड़ लेता है, पर दूसरे जगहों पे मैंने ग्रीक सभ्यता की भी जिक्र किया है, रोम की जिक्र किया है, क्योंकि वो ऐतिहासिक वहाँ पर कहते हैं, उनका भी जो कहते हैं कि ऑसिफिकेशन, एकदम जो बदलाव के ख़िलाफ़ जो समाज के अंदर एक रवैया बन जाता, इसीलिए है कि सृजनशीलता को अलग अलग कर देने की चीज़ है कि औजार जो बनाता है, जिससे अध्ययन भी प्रकृति की होती है, टेलीस्कोप से लेकर हर चीज़ तो यही है ना, माइक्रोस्कोप जिसका तस्वीर हमारे किताब के ऊपर है। तो ये जो चीज़ है, ये सृजनशीलता को, इस सृजनशीलता को अगर हम अध्ययन से अलग कर देंगे तो इसमें अल्टीमेटली समाज की क्या कहेंगे, एक रूढ़िवाद का स्थापना हो जाता है कि हाथ नीच श्रेणी का काम है, उच्च श्रेणी का काम सिर्फ दिमाग इस्तेमाल करना। हाथ और दिमाग को जब अलग अलग कर देंगे तो हमको भूलना नहीं चाहिए इंसान इंसान कैसे बना, हमारा अंगूठा से, कि हम टूल्स बना सकते हैं, या एंथ्रोपोलॉजी पे कहते हैं।
अच्छा, ये इंटरेस्टिंग है ना कि ये जो है कई ज्योतिष कहेंगे हमें कि जो है आपके हाथों में लकीरें हैं और ये सब कुछ बता रहे हैं, लेकिन फिर वैज्ञानिक ये कहेंगे नहीं नहीं आपका जहाँ से हाथ मुड़ता है वहीं से ये लकीरें पड़ी हैं, उसके अलावा और कहीं से हाथ नहीं मुड़ेगा।
एक ये है, पर सबसे बड़ी जो जानवर हम में फ़र्क है, जैसे कहते हैं हायर एप्स जो है वो तो दो पैर पे खड़े होते हैं, हाँ, वो भी काफ़ी ज़मीन पे चलते हैं। हमारे से फ़र्क क्या है, कहते हैं हमारा जो अंगूठा है वो उल्टा चलता है। उल्टा चल मतलब इस तरह से मुट्ठी बंद करते हैं, मुट्ठी बंद करने में ताकत होता है तो हम औजार को पकड़ सकते हैं, ठीक है, बंदर नहीं कर सकता, वो उसका उस तरह से उसका ऐसे पकड़ने का आपने देखा होगा, ऐसे पकड़ता है, ग्रिप है, वो मजबूत ग्रिप नहीं होता है, तो उसमें जो बारीकी से तूल औजार बनाने की जो क्षमता क्षमता है वो नहीं होता है, जो हमारे अंगूठा के वजह से हमें मिलता है।
ग्रिप जो है।
और यही हायर एप्स में जो फ़र्क होता है हम में, जेनेटिक फ़र्क बहुत कम है। अगर पहला देखें शिम्पंजी से हम कितना भिन्न है, जेनेटिक फ़र्क इतना नहीं है, पर सबसे बड़ा जो फ़र्क था ये औजार बनाने का क्षमता, तो हाथ का प्राधान्य इससे आता है और दिमाग का जो जो कहेंगे विकास है वो उसके बाद होता है, क्योंकि हाथ के साथ साथ माथा भी चलता है।
तो तो प्रोफेसर, ये जब हम किताब पढ़ते हैं ना तो एक इंटरेस्टिंग जो इसमें जो आर्गुमेंट है आपका वो ये है कि भारत में जिस तरीके से विज्ञान का जो पूरा डेवलपमेंट हुआ उसमें लेफ्ट का जो है बहुत बड़ा योगदान था, है ना। अब आप फिर इसमें साहिब सिंह सोखे, अब्दुल हामिद, नित्यानंद और बाकी लोगों के कंट्रीब्यूशन में जाते हैं। अब कई लोग जो है वो हम किसी हम सवाल कर सकते हैं कि ये विज्ञान में राजनीति को आप क्यों बेफालतू का घसीट के ला रहे हैं। तो मैं पहले चाहता हूँ कि आप ये बताइए कि ये योगदान जो है ये किस तरीके का है और इसे क्यों जो है हमें याद या फिर रिकॉल करना चाहिए।
देखिए, पहली बात जो है कि जब हम पराधीन हुए, अंग्रेज गुलाम हुए अंग्रेज, हम उस गुलामी की बात नहीं कर रहे हैं कि जो आए यहाँ बस गए और उसके बाद हम कहते हैं हम गुलाम बन गए, ये वो गुलामी नहीं था, वो तो हमारा समाज का, देश का हिस्सा है।
गुलाम हुए,
पर अंग्रेज़ कभी यहाँ बसे नहीं, आए वापस जाते थे और अंग्रेज़, नए अंग्रेज़ आते थे, तो उनका शासन हमारे देश के लिए नहीं होता था, उनका शासन होता शोषण कैसे कहा किया जा सकता है, उसका पैसा कैसे बाहर जाया जा सकता, उसकी चर्चा आज हम नहीं करेंगे। पर उसमें जो सबसे बड़ी बात, जो नेशनल मूवमेंट, हमारी जो आज़ादी की लड़ाई है, तो उसका सबसे बड़ा एक बात था कि भारतवर्ष से यहाँ की मुद्रा, पैसा और यहाँ का जो वेल्थ है, सब शोषण करके इसको यूरोप में लिया जा रहा है, अंग्रेज़ ले आ ले जा रहे हैं, उसके खिलाफ जिसको ड्रेन थियरी कहते हैं।
हम्म हम्म।
अब बहुत सारे इंडिपेंडेंस मूवमेंट में इसका शुरुआत जो है इससे करते हैं कि ड्रेन थियरी कैसे है, दादा भाई नौरोजी वगैरह।
दादा भाई नौरोजी और बाकी लोग जो
तो ये ड्रेन थियरी जब शुरू होता है तब नेहरू और सुभाष चंद्र बोस और और सोशलिस्ट जो धारा थी कांग्रेस के अंदर, कम्युनिस्ट जो थे, उनका ये समझ था कि देश को अगर तरक्की करना है, सिर्फ राजनीतिक आज़ादी नहीं चाहिए, आर्थिक आज़ादी चाहिए और दिमागी गुलामी को ख़त्म करके हमें यहाँ पर विज्ञान टेक्नोलॉजी की स्थापना करनी चाहिए। तो इस समझ से जो हमारा प्लानिंग कमेटी, जो सुभाष चंद्र तब कांग्रेस की प्रेसिडेंट थे, नेहरू इस कमेटी की अध्यक्षता किए थे, जो बाद में प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमेटी से प्लानिंग कमीशन बनता है।
जो बाद में प्लानिंग कमीशन बन गया।
तो उसमें जो लोगों को शामिल किया था उसमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जो सिर्फ न कि नेशनलिस्ट थे पर लेफ्ट भी अपने आप को मानते हैं। इसमें हमने जिक्र किया साहिब सिंह सोखे जो मेडिकल इसमें थे, ऐसे मेघनाथ साहा बहुत बड़े प्लानिंग का उसके ये उनका कंट्रीब्यूशन रहा है।
हम्म
तो ये सब देखते हुए इस इतिहास को याद करना चाहिए, इसकी एंटी कॉलोनियल भूमिका जिसपे आपने कहा था कि आपने जो जिक्र किया अब्दुल हामिद की, तो जो सिप्ला का फाउंडर रहे हैं, तो ये सब लोगों की विज्ञान, टेक्नोलॉजी और विकास, इन तीनों को कैसे जड़ जोड़ना है, उसके लिए राष्ट्र का क्या भूमिका होना चाहिए, जो बाद में हमारे पेटेंट लॉ बदलने में सहायता सहायक होते हैं। तो उसको 20 साल लगा आज़ादी के बाद भी। तो ये सब जो है इस प्लानिंग कमेटी के बारे में मैंने जिक्र किया, और उस प्लानिंग कमेटी में कौन-कौन थे, उनका क्या भूमिका रहा। साहिब सिंह सोखा, मेघनाथ साहा तो खैर बाद में दे नॉट ओनली दैट, वो workers scientific workers association of India बने थे, जो वर्ल्ड साइंटिफिक वर्कर्स एसोसिएशन का हिस्सा थे, जो कि लेफ्टिस्ट माना जाता है, उसमें फाउंडर फाउंडर मेंबर्स थे, जिसमें होमी भाभा उसके लोगों के इर्द गिर्द में थे पर उसका पार्ट नहीं थे।
बड़े नाम थे। हम्म जिसमें होमी भाभा भी गए शायद।
नेहरू उसका फर्स्ट प्रेसिडेंट था हिंदुस्तान में। तो ये शायद अनोखा है कि प्राइम मिनिस्टर एक ट्रेड यूनियन का वो प्रेसिडेंट बने।
तो नेहरू भी समझते थे कि इन लोगों को अगर इकट्ठा करेंगे तो हमें जो चाहिए साइंस टेक्नोलॉजी के आधार पे नया देश, नया जो आज़ादी हुआ है देश, उसका अगर फाउंडेशन रखना है तो इनके आधार पे रखना है। और जो उसका विरोध कर रहे थे वो अमेरिका परस्त, इंग्लैंड परस्त लोग थे। और यहाँ कर की अंदरूनी राजनीति में वो कहेंगे आज के भाषा में वो राइट विंग थे, हालाँकि बहुत सारे कांग्रेस के अंदर भी थे। और नेहरू की कड़ी बहुत लंबा इसके लिए संघर्ष करना पड़ा। और एजुकेशन, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का नींव, सही सही बात तो है वो आपने जो कहा उन लेफ्टिस्टों को याद किया है। और कांग्रेस लेफ्ट में एक जो कांग्रेस के अंदर एक लेफ्ट जो हिस्सा था, सोशलिस्ट कम्युनिस्ट वाला, उनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा।
और इन्हीं के कारण जो है पेटेंट लॉज पे जो है लड़ाई हुई, फिर इसके कारण दवाइयाँ सस्ती हुई।
बिल्कुल, ये एक बहुत बड़ी बात है कि हमको मालूम नहीं था दवाई यहाँ पर कितनी महँगी है। तो अमेरिका में एक कमेटी बनी थी, उसको केफेवर कमेटी कहते हैं। तो उन्होंने सेनेट या कांग्रेस में रिपोर्ट पेश की कि सबसे गरीब देश भारतवर्ष, उस पर सबसे महँगी दवाई एंटीबायोटिक्स बेची जाती है। और ये क्यों है? क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मुनाफाखोरी कर रहे हैं जो हमारी कंपनियाँ।
अंग्रेजी कंपनियाँ,
तो उनका संघर्ष हमारे लिए नहीं था, उनका संघर्ष कि अपने देश में भी बहुत महँगी बेची जाती है बुनियादी दवाई एंटीबायोटिक्स जो है, इन्फेक्शस डिजीज़ उस वक्त काफ़ी शिखर में थे, तो उनको रोकने के लिए सबसे बड़ी चीज़ है एंटीबायोटिक्स इतनी महँगी क्यों है। तो हिंदुस्तान में जब एक खबर पहुंचा तब जाके लोगों को पता चला कि सबसे ज़्यादा महँगी दवाई हिंदुस्तान में है।
मतलब वो को पता नहीं,
तब जो पेटेंट के खिलाफ जो बात कर रहे थे उनकी पाल में थोड़ी हवा लगी, तो इस पे लगा कि इसको बदलना चाहिए। उससे पेटेंट एक्ट फिर भी सात आठ दस साल लगता है पेटेंट एक्ट पास हो।
सात हजार गुना जो है महँगी दवाइयाँ जो है बिक रही थी उस समय,
हाँ, वो पेंट वो उनके कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक है, हमारी कमेटी की रिपोर्ट नहीं थी उस वक्त।
मतलब जो जिसकी दवा की कीमत एक रुपये होनी चाहिए थी वो सात हजार रुपये हम लोग दे रहे हैं।
साथ अभी भी इसी तरह अगर देखेंगे कि कैंसर की दवाइयाँ हैं और भी ऐसे ऑटो इम्यून डिजीज़ेज उसकी दवाइयाँ हैं जिसको बायोलॉजिक्स करते हैं, वहाँ भी यही चीज़ है। वो भी इस वक्त जो है सौ गुना, डेढ़ सौ गुना, दो सौ गुना ज़्यादा कीमत पे बेची जाती है जो हम बना सकते हैं। और उसके लिए पेटेंट्स इतना नहीं है, और भी कानून लाया गया है जिसके वजह से उनको यहाँ पास करने में दिक्कत पड़ रही है। इसके इस वक्त बड़ी लड़ाई चल रही है उस बात पे। तो बायोलॉजिक्स की लड़ाई आज जो है वो उसी क्षेत्र में है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स पर पेटेंट लेके नहीं है, उसका और भी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स पे और भी हिस्से हैं, उसको लेके है तो उसको एक्सपेंड करने की ज़रूरत पर लड़ाई ख़त्म नहीं हुई। लड़ाई, वही लड़ाई बार बार हमें लड़नी पड़ेगी अलग वेश में। तो ये इस वक्त है, आज मैंने जो कहा, भविष्य की लड़ाई वैक्सीन और बायोलॉजिक्स पे है, और उस पर अब देख ही रहे हैं उसकी लड़ाई कितना इस वक्त जो हमारे कोविड नाइन्टीन से पता चला पता चला कि कितनी भयानक है कि दुनिया की वैक्सीन्स जो है कितने कम कंपनियाँ बनाती है और उसका नतीजा दुनिया के लोगों के लिए क्या होता है, सिर्फ गरीब मुल्कों के लिए नहीं, अमीर मुल्कों में भी।
कोविड में जो पता चला कि जो हम्म।
और गरीब मुल्क जैसा अफ्रीका है, उस पर अभी भी मेरे ख्याल से आधे से ज़्यादा लोगों को वैक्सीनेशन नहीं हुआ है।
लोगों के पास नहीं। तो फिर विज्ञान से जो है ये किताब जो है एक टर्न लेती है इतिहास की तरफ। तो इसमें जो है आप ये कहते हैं कि जो हिंदुत्ववादी संगठन है या जो लोग हैं वो आ, मतलब उन्होंने भारत का नाम काफ़ी ख़राब किया, क्योंकि भारत का जो पारंपरिक ज्ञान था उस पर कभी बात नहीं हुई, उस पर कभी बहस नहीं हुई। वो फिर चाहे मैथ्स के फील्ड में है, आर्यभट्ट है, भास्कर है, ब्रह्मगुप्त ब्रह्मगुप्त हैं। फिर उसी तरीके से आप साइंस में कहते हैं सर्जरी में जो है शल्य हैं, चरक हैं, इन इन सब पे जो बात होनी चाहिए थी और जो आगे की बात बढ़नी चाहिए थी वो हुई नहीं। और फिर जो है अलग अलग तरीके के एब्सर्ड से क्लेम्स आने लगे। आ, ये हमारा जो साइंस था या हमारा जो मैथ्स था वो किस तरीके का था, और फिर ये जो पूरा कैंपेन हुआ इसकी वजह से किस तरीके का नुकसान हुआ?
देखिए, एक तो है अलौकिक क्लेम लाना, जो कहेंगे कि हमारे यहाँ पर फलाना था, धमाका था, पुष्पक रथ जो है एरोप्लेन था, फलाना डमा जो क्या कहते हैं विमान तो वही पर वो तीर चलाते थे, न्यूक्लियर बॉम्ब था, अश्वत्थामा और अर्जुन दोनों के पास न्यूक्लियर बॉम्ब था।
विमान, न्यूक्लियर बम बन जाते हैं,
तो ये सब जो क्लेम्स होते हैं, इसको काल्पनिक कहना भी थोड़ा कम ही होगा, कल्पना अच्छी चीज़ होती है। ये कहेंगे कि कल्पना को रियलिटी के ख़िलाफ़ नहीं, हमारा जो एक्चुअल डेवलपमेंट से उसको पीछे कर देता है, ढक देता है, गलत दिशा में ले जाता है। ये कहना कि गणेश का सर जो है ये ट्रांसप्लांट, हेड ट्रांसप्लांट था, ये इसका तो कोई तुक ही नहीं है।
आदमी पे लगाया जा सकता है।
तो इन चीज़ों को अगर हम देखें कि हमारा एक्चुअल उस वक्त क्या प्रगति हुई थी, उसको अगर देखना चाहे तो वाकई बहुत सारे चीज़ों को हम दावा कर सकते हैं, दवाइयों से लेकर मैथमेटिक्स पे, साफ ख़ास तौर से मैथमेटिक्स एस्ट्रोनॉमी। देखिए, जहाँ पर हाथ से काम होता था वहाँ पर विज्ञान में हम थोड़ा पीछे चले जाते थे, शल्य शास्त्र के अलावा, सर्जरी के अलावा।
सर्जरी भी बाद में वहाँ पर जैसे हमें मालूम था नाक को कैसे रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी कह सक, कर सकते हैं, वो महाराष्ट्र में वो पॉटर कुंवर करता है, ठीक है ना, वो कुम्हार है वो करता है, वो, वो डॉक्टर
नाक के जो वो हम्म कुम्हार जो है वो कहते और दो दो अंग्रेज़ों ने इसके बारे में लिखा कि ये किस तरीके
हाँ, और उन्होंने पहला रिकंस्ट्रक्शन उसको देख के किया था, तो उनका तस्वीर वस्वीर भी मिलता है कि अच्छा ये हुआ है, हमको मालूम नहीं था, ये हो सकता है। पर आश्चर्य की बात ये नहीं है कि हमको बाद में पता चला ये हमारे यहाँ प्रचलित था, पर कौन करता था ये अनोखा नहीं है। वहाँ भी जो नाई है इंग्लैंड में वो सर्जरी करते थे, युद्ध क्षेत्र में सर्जन वही थे, और जो द डॉक्टर जो कहते थे उनका उनका तो खाता लोगों को ब्लीड करना, और ब्लीडिंग जो है कोई उसका फ़ायदा नहीं होता। कि हमारा डॉक्टर दोस्त अमित सेनगुप्ता, उनका कहना था कि इसमें इनका सिर्फ एक ही दवाई था ओपियम, तो अफीम खिला के उनको पेन से मुक्त थोड़ा सा रिलीफ देने के अलावा इन लोगों का और कोई काम नहीं था। ये तीन साल चार साल जो है वो लॉजिक पढ़ते थे, विज्ञान नहीं पढ़ते थे। तो पर हाथ से काम करना, वही हाथ की बात, दिमाग और हाथ, हाथ से काम करना सर्जन्स करते थे, हमारे यहाँ कुंवर करते थे और भी कम्युनिटीज़ करते थे जिनको अपर कास्ट नहीं मानते हैं। और जो पंडित होते थे आयुर्वेदा करते थे, जिसमें हाथ जो है नस के अलावा और कहीं नहीं लगाना पड़ता, खून और जो चीज़ें हैं बस इन सब चीज़ों को छूना नहीं पड़ता है।
बस और बाकी तो।
तो वो चीज़ें जो है ऐसे जाति पे जाती थी जो जिस जो अपने आप को ब्राह्मण नहीं कहता है, अपर कास्ट नहीं है, वो सब करते थे। दाई जो होते हैं, तो ये हमारे यहाँ नहीं, ये पूरे मध्य युग में यूरोप का भी यही इतिहास था। और इसीलिए बहुत बाद में जब हाथ साफ करना ये सब करना शुरू हुआ, उसके बाद डॉक्टर्स की मॉर्टेलिटी रेट चाइल्ड बर्थ में दाइयों से कम हुआ। इसके पहले दाइयों की मॉर्टेलिटी रेट चाइल्ड बर्थ में काफ़ी अच्छा होता था, डॉक्टर्स का ख़राब होता था, उनको विज्ञान नहीं मालूम था, बहुत सारे वैज्ञानिक चीज़ों से अवगत नहीं थे और सीखना नहीं चाहते थे इनसे। ये अनपढ़ दाई, इनसे हमें सीखना है। तो यहाँ पर वही रवैया रहा। तो ये भी एक हिस्सा मैंने जोड़ा है कि अगर आपको क्लेम करना है, हमारी इज्जत जो है, हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें हम कह सकते हैं और बहुत सारी चीज़ हम नहीं भी कह सकते हैं, और उसका क्या जड़ है वो भी कास्ट सिस्टम है, वो भी मैंने जिक्र किया है।
तो इसमें एक इंटरेस्टिंग चीज़ आप बताते हैं कि जब सा, सारनाथ में खुदाई हो रही थी तो ये जो है खुदाई को लेके जो है बनारस के गुरुकुल में लोग जाते हैं और गुरुकुल वाले हाथ खड़ा कर देते हैं हम इसके बारे में कुछ नहीं जानते।
हाँ, वो तो एक बहुत बड़ा इतिहास है जो हमने क्या कहते मिटा दिया था अपने दिमाग से।
हम्म।
वो है कि बुद्धिस्ट और जैन्स की जो इतिहास भारतवर्ष में है उसको हमने काफ़ी मिटा दिया था, ख़ास तौर से बुद्धिस्ट इतिहास को। तो बहुत सारे बुद्धिस्ट जो मॉन्यूमेंट्स वगैरह थे, जिसमें आपका सारनाथ की आप जो कह रहे हैं, वो चीज़ हमने पहचान भी नहीं पाते थे।
सारनाथ।
अशोका पिलर्स जो है वो क्या है उनको नहीं मालूम था। तो कोई कहता है, किसी ने लिखा है कि जब वो लेके गए थे बनारस के पंडितों को बताया, उन्होंने कहा तो भीम की गदा है, ठीक है ना, कहते हैं, ये कहा गया था, पर उनके बारे में कुछ उनको मालूम नहीं था। और अशोका कौन है वो भी हमारे इतिहास में नहीं था, क्योंकि यहाँ तो इतिहास नहीं लिखते थे ना, यहाँ तो आपका ये कह के जीनियोलॉजी लिखते हैं, आपका तर्पण के लिए आपको जीनियोलॉजी चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, वही तो मैन्युफैक्चर होता था या तो लिखा जाता था।
हम्म हम्म।
तो ये इनकी इतिहास बाद में पता चला, बड़े मुश्किल से पता चला। श्रीलंका की आ, कुछ ऐसे कुछ लिपि मिली, कृति मिली जिस पे इसका जिक्र है, तब पता चला कि अशोका कौन है, तब जाके उसकी इतिहास रिकंस्ट्रक्ट हुआ। तो इतिहास न लिखने की वजह से ये सब चीज़ें हम यहाँ पर भूल गए थे एक हिसाब से। तो पूरी मौर्य इतिहास जो हम जानते हैं इस वक्त, अशोका स्तंभ इतने इतने जगहों से है, उनकी जो क्या कहते लिखा जो मिलता है पत्थर में, वो सबसे हमने इतिहास रिकंस्ट्रक्ट किया। पर क्यों हुआ ये सवाल है, और क्यों हम भूल गए ये भी सवाल है। और इसका भी जवाब मिलता है कि हमारा जिस तरह से हमने कास्ट सिस्टम के ज़रिए हमने एक इतिहास रचना किया है, वो उस रचना और यूरोप की क्लर्जी ने जो रचना किया है उस पर ख़ास फ़र्क नहीं है। दोनों असली असलियत को छुपा के धार्मिक प्रचार में लगे हुए थे, और धार्मिक आधार पे जब इतिहास रचा जाता है तो असली इतिहास नहीं होता है, तो उसका तो मकसद और कुछ होता है। यहाँ भी है, यूरोप में भी यही हुआ है।
तो ये मेरा आखिरी सवाल है। आपकी किताब का जो आखिरी जो हिस्सा है उसमें आप साइंटिफिक विजन की बात और फिर देश आगे जो है कैसे जाएगा उसके बारे में बात करते हैं, और फिर आप कहते हैं कि मुनाफा तो जो या बाज़ार जो है वो तो तय नहीं कर सकता है। आपका विजन <laughs> जो है क्या कहता है और आप उसको कैसे
देखिए, सीधी सी बात है, चंद लोग के हाथ में अगर जितना भी हमारा उत्पादन का फ़ायदा है, आगे बढ़ने का फ़ायदा है, वो सिर्फ अगर चंद लोगों के हाथ में जाता है, चंद कंपनियों के हाथ में जाता है, तो जो समाज, लार्जर समाज है, उसका फ़ायदा नहीं होता है। और उस पर आप देखेंगे जो आज़ादी के बाद हमारा कल्पना था कि देश का जो विकास होगा उसमें सब शिरकत करेंगे, चंद लोगों के लिए नहीं होगा। आज जो हो रहा है देख सकते हैं कि हमारा अगर जीडीपी बढ़ता है तो जो जीडीपी बढ़ने का फ़ायदा किन लोगों का होता है और जो आम जनता है, ज़्यादातर लोग, उनका क्या होता है, उसको देख सकते हैं कि वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ जा रहा है। इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को देखेंगे, बिल्कुल सही है, भारतवर्ष में तरक्की हो रहा है, हमारा इकोनॉमी बढ़ रहा है, बस उस बढ़ोतरी में एक बहुत बड़ा हिस्सा उसका फ़ायदा नहीं हो रहा है। एक छोटे से हिस्सा इस वक्त नब्बे प्रतिशत वेल्थ इस देश का उसका मालिक है, उसका दस प्रतिशत उसका पॉपुलेशन है और ये लगातार ये विषमता जो है बढ़ी जा रही है। ये आज के चैलेंज है कि हमारा विज्ञान और टेक्नोलॉजी का फल अगर चंद लोगों के हाथ में जाएगा तो वो समाज का विकास नहीं होगा, उन लोगों का विकास होगा और ये बहुत दिन चल नहीं सकता।
शुक्रिया सर आपका बातचीत करने के लिए। तो ये किताब है, ये लेफ्टवर्ड ने छापी है, तीन सौ पंचानवे रुपये इसका दाम है, ज़रूर मंगाइए और पढ़िए। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ। शुक्रिया।